Welcome my channel. अस्सलाम वालेकुम। जनाब, आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ इस trouser की cutting. इसके मैंने साइड से cutting नहीं की और फिर भी इसकी देखें आप बिल्कुल पैंट वाली शेप आई है, किसी किस्म का कोई खिंचाव नहीं आ रहा, बड़ी अच्छी इसकी लुक आई है। फ्रंट से इसकी आप क्रीज भी देख सकते हो, बिल्कुल पैंट वाली है। तो चलें स्टार्ट करते हैं। इसके लिए जो मैंने कपड़ा लिया है वो मेरा टू पीस सूट था। तो हमने trouser की cutting कुछ इस तरह से करनी है कि इसके ये जो कढ़ाई वाले बॉर्डर हैं वो हमारे काम में आ जाएं, आ, वेस्ट ना हो। तो चलें मैं आपको इसकी cutting का तरीका बताती हूँ, बहुत आसान है। इसकी जो मुझे लंबाई चाहिए वो मुझे 38 इंचेस चाहिए तैयार, तो ये 38 इंचेस ही है। तो मेरे तो नीचे बॉर्डर है तो इसलिए इसकी लेंथ कम है। आप अगर दूसरे कपड़े में बनाओगे तो आप लेंथ ज़्यादा लोगे। मेरी इधर है ही 38 तो मेरे पास ऑप्शन नहीं है। तो 38 लेंथ लेकर तो हम अपना कपड़ा सेंटर से प्रेस कर लेंगे। प्रेस करने के बाद हम इस तरह अपना कपड़ा बिछा लेंगे। ये बंद साइड हमने ऊपर रखी है और ओपन साइड हमने नीचे रखी है क्योंकि हमें इसकी साइड से कढ़ाई वाला कपड़ा वेस्ट नहीं करना। सेंटर से इसका जो मैंने चौड़ाई ली है अपने trouser की वो देखें मैं 18 इंच ले रही हूँ। मेरा जो नॉर्मल trouser होता है वो इधर से 16 इंच होता है, तो मैं ये वाला trouser 2 इंच ज़्यादा ले रही हूँ। ऊपर से हमने साढ़े तीन इंच पर निशान लगाया है और जो आसन मैं ले रही हूँ वो मैं 14 इंच पर ले रही हूँ। मुझे तैयार 14 रखना है। अगर आपके पास मार्जिन होगा तो आप ऊपर से डेढ़ इंच फोल्डिंग का मार्जिन ले लोगे। अब हम यहाँ से अपना पांचा निकालते हैं। अच्छा, आपने आसन बिल्कुल भी लंबा नहीं रखना। बाज़ लोग इधर से 16-17 इंच बता देते हैं, आप लंबा नहीं लोगे। अगर आप लंबा लोगे तो आपके आसन की सिलाई बहुत ज़्यादा खिंचेगी। ये 14 इंच पर भी हमारा आसन तैयार होने के बाद 16 साढ़े सोलह हो जाएगा। मैं आपको बाकायदा सिलाई के बाद पैमाइश करके दिखाऊंगी। अब हमने यहाँ से अरेब अपनी कट करनी है। यहाँ से हम बिल्कुल वो 2 इंच वाली गुलाई नहीं लेंगे क्योंकि इसकी साइड से हमारी cutting नहीं है, तो इसलिए हम लोग यहाँ से साढ़े तीन इंच रखकर इसको अरेब तरीके से निशान लगाएंगे। अब बात करते हैं पांचे की। तो पांचा मुझे इधर 9 इंच पे तैयार चाहिए तो मैं 10 इंच पर निशान लगा रही हूँ। आप अपनी पसंद के मुताबिक 7 8 जितना चाहें ले सकते हैं। अब हम लोग जितना हमारा बॉर्डर आ रहा है वहाँ तक हम लोग सिर्फ हाफ इंच या 1 इंच ज़्यादा करेंगे, हाफ इंच भी चलेगा। तो यहाँ तक हम लोग इस तरह इसको स्ट्रेट कर देंगे जहाँ तक हमारा बॉर्डर आ रहा है। बॉर्डर हमारा तकरीबन 9 इंच पर है। उसके बाद हमने यहाँ तक इस सिलाई को मिलाना है और इस तरह से मिलाना है कि यहाँ से हमारी बहुत वो तीखी सी नोक ना बने। अमूमन लोग यहाँ से तीखी सी नोक बना देते हैं, वही रीज़न होता है हमारा सारा पांचा खींचने का और दूसरा रीज़न होता है आसन बहुत ज़्यादा लंबा कट करने का।
अब बात करते हैं हमें बैक से लंबा रखना चाहिए कि नहीं। बैक से trouser ज़रूर लंबा रखना चाहिए। कुछ लोग सिंपल cutting बता रहे हैं, और भाई अगर सिंपल cutting करनी है तो फिर आप ये गुड्डी काट शलवार बना लें। हम बैक से इसको ज़रूर लंबा रखेंगे, चाहे हम लोग सिर्फ एक इंच लंबा रखें, उसके अलावा हमारी सही शेप नहीं आती, हमें बैठने में बहुत प्रॉब्लम होती है। तो अब हम अपने निशानात के मुताबिक इसकी cutting कर लेंगे। और मेरा अब मार्जिन नहीं है तो मैं इसकी बैक साइड किस तरह लंबी करूँगी वो भी मैं आपको बताती हूँ। पहले हम इसकी cutting कर लेते हैं। तो ये हमने सारी फ्रंट बैक से एक जैसी cutting करनी है, बस फ़र्क हमारा कहाँ आएगा, ऊपर आएगा जहाँ पर अब मैं जोड़ डाल रही हूँ। आप लोगों का भी अगर इसी तरह बॉर्डर वाला कढ़ाई वाला trouser है तो आपका भी ऊपर पक्का जोड़ आएगा। और यहाँ से हमने चौड़ाई का कोई साइज़ नहीं लेना होता, चौड़ाई साइज़ हमने यहाँ से थाई के पास से लेना होता है। ऊपर से हमारा सारा साइज़ elastic cover कर जाता है, किसी किस्म की कोई टेंशन नहीं। बस आपने यहाँ पर एक साढ़े चार इंच का निशान ज़रूर लगाना है। इस निशान की वजह से हमारी पैंट वाली शेप आएगी सारी, हमारी क्रीज़ इस निशान पर बैठेगी। अब ये देखिए, ये जो हमारे पीस हैं ये हमारे बाजू में काम आ जाएंगे, ये बड़े वाले पीस जो हैं, और छोटा पीस हमारा गले में काम आ जाएगा। इस तरह मैं कट करके अपने बाजू के आगे लगा लूँगी। तो आप भी इसी तरह cutting करें, कपड़ा वेस्ट ना करें, ये हमारा कपड़ा डिज़ाइनिंग में काम आएगा। अब हम लोग इधर से ऊपर से अपने एक्स्ट्रा कपड़े में से दो इंच का कपड़ा कट कर लेंगे अपने फ्रंट के जोड़ के लिए। तो ये मैंने अपने जोड़ के मुताबिक फ्रंट का पीस उतार लिया है। बैक का हम लोग थोड़ा डिफरेंट तरीके से उतारेंगे। ये बैक का पीस हमने जो उतारना है वो हमें एक साइड से तो बस दो इंच का ही चाहिए जो हमारा अंदर से फोल्ड हो जाएगा, लेकिन जहाँ से हमने लंबा रखना है वहाँ से हम साढ़े तीन इंच लेंगे, डेढ़ इंच ज़्यादा जो हम बैक का आसन लंबा रखेंगे। ये आप ज़रूर लंबा रखें। आप दो trouser सिलाई करें, एक मेरे तरीके से और एक जो लोग बता रहे हैं जी नहीं एक्स्ट्रा कपड़ा रखना, आपको फ़र्क खुद ब खुद पता लग जाएगा। अब पांचे पे मैं कटाव बना रही हूँ तो उसके लिए मैंने दो पीसेस के ऊपर चेपी बुकरम लगा लिया है। चेपी बुकरम लगाने के बाद इस तरह से हम यहाँ पर अपने गोल कटाव बना लेंगे। मशीन पर चलते हैं तो सबसे पहले मैंने ये सिंपल पट्टी जो है वो नीचे रखी है, उसके ऊपर ये हमने रखा है अपना पांचा, उल्टी साइड सीधी साइड इसकी नीचे है। पहले हम लोग एक सिलाई इस तरह सीधी लगा लेंगे ताकि हमें कटाव बनाने में किसी किस्म की कोई टेंशन ना हो। ये आसान आसान टिप्स हैं जिसके ऊपर आप काम करके अपने काम को नफासत के साथ बना सकते हो। वीडियो स्किप मत करें, trouser की सिलाई अभी आपको सारी बतानी बाकी है। तो इस तरह से हम इसके सारे जल्दी जल्दी से कटाव बना लेंगे।
तो जब तक मैं अपने कटाव बना रही हूँ, आपने अगर चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दें, लाइक करें, कमेंट्स में कुछ भी पूछना हो आप पूछ सकते हो। तो अब हम इस तरह से अपने कट वर्क को प्रेस करने के बाद सुई धागे के साथ सिलाई कर लेंगे और ये हमारे कट वर्क रेडी हो गए हैं। देखिए कितने प्यारे नीट से हुए हैं। तो अब डालते हैं trouser में elastic. तो ये मैंने इसके आसन की सिलाइयाँ भी लगा ली हैं और जोड़ में भी सिलाइयाँ लगा ली हैं। बैक और फ्रंट दोनों के जोड़ की साइडों पर सिलाई लगा ली है। अब हम सिंपल अपने इस जोड़ को इस तरह अंदर वाली साइड पर रखते हुए, यानी कि सीधी साइड पर रखते हुए सिंपल एक सिलाई लगा लेंगे। तो जी ये हमने जोड़ लगा लिया है। देखिए सीधी साइड पर हमारा है और अंदर हम फोल्ड करेंगे। उसके बाद यहाँ से आपने नौ इंच पर निशान लगा लेने हैं। ये आपने निशान ज़रूर लगाना है, इससे हमारी पैंट वाली शेप इसकी बनेगी क्रीज़ के साथ। और फिर हम लोग elastic लेंगे। मैंने इधर चौबीस इंच पर elastic लिया है। मेरी हिप से कमीज़ होती है बाईस इंच, तो मुझे ये बिल्कुल ठीक आता है, आप कम ज़्यादा कर सकते हो। तो चलें अब elastic लगाना सीखते हैं। Elastic इस तरह से हम रख कर यहाँ से जो हमने निशान लगाया था यहाँ से हम लोग सिलाई लगाना शुरू करेंगे। पहले हम लोग सिलाई अच्छे से इधर पक्का कर लेंगे, फिर यहाँ से हम लोग निकालते हुए आपने elastic डालना बहुत ध्यान से सीखना है। आप लोग वीडियो स्किप करते हो फिर बार बार मुझसे पूछते हो। ये देखें सिंपल हमारी elastic के ऊपर सिलाई नहीं आएगी और जो हमारा एक्स्ट्रा कपड़ा था वो मैं इधर सारा अंदर की तरफ फोल्ड करती जा रही हूँ, लेकिन आगे से आके थोड़ा चेंज हो जाएगा। अब ये देखिए यहाँ तक जहाँ तक सीधा था हमने अंदर फोल्ड कर दिया। अब हमारा ऊपर से अरेब बन रहा है क्योंकि हमने बैक साइड बड़ी रखनी है। तो यहाँ से फोल्ड करते हुए हमें थोड़ी दिक्कत आती है कि हमारा कपड़ा ऊपर वाला ढीला आता है, तो हमने उसको क्या करना है, इस तरह हल्के हाथ से साथ साथ चुनड़ देते जाना है, सिर्फ ऊपर वाले कपड़े को, ठीक है, नीचे वाले कपड़े को नहीं। अब हम elastic ऐसे खींच के अपना बराबर कर लेंगे और अपनी सिलाई कंप्लीट करते जाएंगे, elastic खींचते जाएंगे और जहाँ से हमारा ऊपर से कपड़ा ढीला होगा, अरेब होगी, वहाँ से थोड़ी सी चुनड़ दे लेंगे। ये देखिए हमने अगले निशान पर आकर अपनी सिलाई बंद करनी है। उसी तरह हम बाहर को लेके आएंगे, फिर अंदर लेके जाएंगे और यहाँ से हम सिंपल बग़ैर elastic के अपनी फ्रंट वाला एरिया जो है वो कवर कर लेंगे। अब हमने हाथ की मदद से इस तरह से खींच कर अपना elastic सेट करना है। ये देखिए इस तरह हम लोग हाथ की मदद से खींच के अपना सारा elastic सेट करेंगे, फिर दोनों साइडों का सेंटर पकड़ेंगे और इस तरह से हम लोग elastic बराबर कर लेंगे ताकि हमारा आगे पीछे एक जैसा elastic हो, कहीं से भी कम या ज़्यादा ना हो। ये भी एक टिप होती है elastic डालने की। तो अब हम लोग elastic के सेंटर में सिलाई लगा लेंगे और यहाँ पर एक सिलाई लगा लेंगे। तो और साथ ही हम लोग अपनी नेफ़े की सिलाई बंद कर लेंगे। ये देखें अब paint trouser की आप शेप चेक करें, बिल्कुल ऐसे ही शेप इसकी तैयार हुई है जैसे हम लोग side cutting के बाद बनाते हैं।
देख सकते हो आप, बिल्कुल भी इसकी शलवार वाली लुक नहीं आ रही, trouser वाली लुक ही आ रही है। लोग क्या करते हैं, इस शेप में जब trouser बनाते हैं वो बिल्कुल शलवार की लुक देती है। आपने पहना हुआ भी देख लिया है, ऊपर से भी देखिए इसकी वो Paint trouser वाली शेप ही आ रही है। अब मैं आपको आसन चेक कराती हूँ, जो लोगों ने कन्फ्यूजन डाला हुआ है कि आसन छोटा हो जाता है, ये मैंने चौदह इंच पर कट किया था। तो तैयार आसन मैं आपको बताती हूँ हमारा कितना रेडी हुआ है। देखिए बिल्कुल भी छोटा आसन नहीं है, ये हमारा साढ़े सोलह इंच पर हमारा आसन तैयार हुआ है, जो कि एक बिल्कुल परफेक्ट आसन है, ना छोटा है ना बहुत ज़्यादा बड़ा है। बहुत ज़्यादा बड़ा आसन बनाना भी एक बहुत बड़ी गलती होती है, ये चीज़ आप याद रखें। यहाँ से हमारी सारी पैंट वाली शेप है, क्रीज़ आप उसकी चेक कर सकते हो। तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताएं आपको मेरी वीडियो कैसी लगी, और अगर आप भी किसी चीज़ के बारे में वीडियो बनवाना चाहते हो तो आप मुझे कमेंट्स करके बताएं, मैं इंशाल्लाह वीडियो बनाऊंगी। और अगली वीडियो के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।